Okay so welcome back to the React JS machine code episode four. आज हम बात करेंगे कैसे हम Circular Progress bar क्रिएट कर सकते हैं ReactJS में। और जितना भी मैंने गूगल पर सर्च किया, काफ़ी बड़े बड़े कोड्स दिखे हैं, लाइक काफ़ी कॉम्प्लेक्स भी हैं। आज हम मिनिमल लाइन ऑफ code में देखेंगे कैसे हम Circular Progress क्रिएट करते हैं ReactJS में, और ये कई बार मशीन कोड में पूछा जाता है। सो ज़्यादा बकचोदी नहीं करते, सीधे पॉइंट पे आते हैं। तो यहाँ पर मैंने अपना प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर ऑलरेडी ओपन कर लिया है। यहाँ पर app dot J S file है, वीट के थ्रू मैंने ये प्रोजेक्ट क्रिएट किया है। तो यहाँ पर आप पैकेज डॉट जेसन में देखेंगे तो मुझे यहाँ पर डेव स्क्रिप्ट ऑलरेडी मेरा लिखा हुआ है। तो प्रोजेक्ट स्टार्ट करने के लिए मुझे N P M run dev command को यूज़ करना है और लाइक विद इन अ सेकेंड मेरा प्रोजेक्ट यहाँ पर स्टार्ट हो जाता है। और यही बेनिफिट है, अगर आप क्रिएट रिएक्ट ऐप के थ्रू अगर क्रिएट करेंगे तो काफ़ी टाइम भी लगता है। लेकिन यहाँ पर अभी लोकलहोस्ट 5173 पर मेरा प्रोजेक्ट ऑलरेडी है, तो हम जाते हैं और ओपन कर लेते हैं लोकलहोस्ट 5173। और अभी यहाँ पर head to the Google screen, यहाँ पर मुझे सीधा दिख जाएगा Circular Progress जो मैंने यहाँ पर रिटर्न कर रहा हूँ एच टी एम एल से। इसको हम यहाँ पर थोड़ा सा ऐसा कुछ बना लेते हैं जिससे कॉम्प्लेक्स ना हो और मुझे जो भी मैं सेव करूँ मुझे इंस्टेंट दिख जाए रिजल्ट्स। तो यहाँ पर सबसे पहले मुझे दो डिव्स क्रिएट करने हैं, तो डिव इंटू टू करूँगा मैं, तो यहाँ पर दो डिव्स आ जाएंगे। और दोनों डिव्स को अगर अभी मैं चाहूँ या फिर ऐसे नहीं करेंगे इसको हम, क्योंकि एक के अंदर एक चाहिए मुझे, तो वो मुझे करने के लिए ऐसे करके ऐसे करूँगा तो एक डिव के अंदर एक डिव आ जाएगा। अब यहाँ पर इसकी मुझे क्लास नेम देनी है आउटर सर्कल, ये मेरा रहेगा आउटर सर्कल। और जो इनर वाला डिव है उस डिव को मुझे देना है क्लास नेम इनर सर्कल। तो दो सर्कल्स हमें यूज़ करने हैं, ज़्यादा कोई कॉम्प्लेक्स चीज़ नहीं है, जस्ट सिंपल दो सर्कल्स यूज़ करने हैं। और फ्लेक्स प्रॉपर्टीज़ जो है वो सी एस एस का लाइक मैं कहूँ तो फाउंडेशन है, आपको ज़रूर फ्लेक्स प्रॉपर्टीज़ आनी चाहिए। बूटस्ट्रैप वगैरह यूज़ मत किया करो। लाइक इनिशियल अगर आप कॉलेज डेज में हो तो सीधा सी एस एस में लाइक जो भी सी एस एस के बेसिक्स हैं वो आपको करना चाहिए, क्योंकि interviews में यूजुअली क्या होता है, आपको लाइक मॉड्यूल्स यूज़ करने को नहीं मिलेंगे, आपको डायरेक्ट लाइक कोड लिखना पड़ेगा, वहाँ पर आप कोई लाइब्रेरीज यूज़ नहीं कर सकते। तो यहाँ पर डायरेक्ट सी एस एस का जितना आप यूज़ करेंगे उतना, और ये सब प्रैक्टिस से ही होगा, इन हैंड होगा। ऐसा नहीं कि लाइक जब होगा तब कर लेंगे, आप जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना अच्छा है। और यहाँ पर हमारा रहेगा परसेंटेज, अभी मैं दे देता हूँ फिफ्टी परसेंट और इसको सेव करता हूँ तो इंस्टेड ऑफ Circular Progress अभी मेरा फिफ्टी परसेंट आ जाएगा। अब मुझे आउटर सर्कल को सबसे पहले यहाँ पर स्टाइल करना है, तो स्टाइल करने के लिए मैं यहाँ पर app dot C S S में जाता हूँ, तो उसमें यहाँ पर जो मेरी बॉडी है तो उस बॉडी को सबसे पहले मैं पैडिंग दे देता हूँ फिफ्टी फिफ्टी की, तो थोड़ा सा सेंटर में रहेगा मामला अपना। एंड देन आउटर सर्कल मैंने ऑलरेडी कॉपी कर लिया है, इसके लिए हम सी एस एस लगाते हैं। तो इसके लिए जो सी एस एस सबसे पहले लगेगी तो इसकी हम विड्थ दे देते हैं five hundred P X and then height दे देते हैं five hundred P X, correct. ये तो लाइक एक स्क्वायर बन जाएगा हमारा। और उसके पहले मुझे यहाँ पर बैकग्राउंड कलर भी देना होगा, तो बैकग्राउंड कलर में यहाँ पर कुछ थोड़ा सा ऐसा दे देता हूँ, ठीक है, हाँ ये दे देते हैं, या फिर इसका बैकग्राउंड कलर दे, इसका बैकग्राउंड कलर दे देते हैं This would be fine. और इसको थोड़ा सा हम ग्रेश में ले जाते हैं क्योंकि ये जो रहेगा सर्कल हमारा, यही हमारा एक्चुअल progress bar का, मतलब जो प्रोग्रेस रहेगा Circular Progress, उसका काम करेगा। एंड then अब इसको अगर मुझे सर्कल में टर्न करना है तो मुझे इसकी जो बॉर्डर रेडियस है उसको सीधा 50% कर देना है। तो ये मेरा सर्कल बन जाएगा, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको। और अब इस सर्कल को, इस सर्कल के सेंटर में मुझे चीज़ें लानी है। That means कि जो मेरा इसके पहले मैं एक काम करता हूँ, जो मैंने लास्ट वीडियो में भी आपको बताया था, लाइक मोस्ट ऑफ द चीज़ें सेम रहेगी जो हम लाइक progress bar में भी करते हैं, बट कुछ चीज़ें चेंज होगी। जैसे यहाँ पर बॉर्डर रेडियस हमने 50% दिया इसको सर्कल बनाने के लिए, तो अभी जो इनर सर्कल है उसको भी थोड़ा सा डिफाइन कर लेते हैं। तो उसका भी बैकग्राउंड कलर हम दे देते हैं ताकि हमें प्रॉपरली रिफ्लेक्ट हो जाए। इसके लिए हम वाइट यूज़ करेंगे तो इसको हम पूरा वाइट कर देते हैं, सेव करते हैं। एंड then इसका विड्थ अगर देखें हम तो इसका विड्थ मैं देता हूँ फोर सिक्सटी पी एक्स और इसका हाइट दे देता हूँ फोर सिक्सटी पी एक्स। थोड़ा सा उससे कम रहना चाहिए जो हमारा आउटर सर्कल है, करेक्ट। इसको अभी सेव करते हैं और इनर सर्कल की क्लास नहीं है ये प्रॉपरली, इसीलिए हमें दिख नहीं रहा है अभी। हाँ, अभी ये मेरा वाइट वाइट यहाँ पर आ गया है। अभी इसका भी हम जो बॉर्डर रेडियस है उसको हम 50% कर देते हैं तो ये भी एक सर्कल बन जाएगा। अभी ये सर्कल इसके अंदर तो है, जो हमारा आउटर सर्कल है उसके अंदर तो है, लेकिन ये सेंटर में नहीं है। अब उस चीज़ को सेंटर में ला, लाने के लिए हमें फ्लेक्स प्रॉपर्टी यूज़ करनी चाहिए। वैसे मल्टीपल वेज है बट फ्लेक्स एक सिंपल वे है, काफ़ी सिंपल है। मतलब यहाँ पर डिस्प्ले फ्लेक्स लगाना है आपको and then justify content centre. तो ये जो अपना हॉरिजॉन्टल है उस वे में जस्टिफाई कंटेंट सेंटर करेगा। अब वर्टिकल में अगर मुझे सेंटर करना है तो अलाइन आइटम सेंटर कर दूंगा। तो ये जो है मेरा सर्कल, इनर सर्कल सेंटर में आ गया। यहाँ पर मुझे आउटर सर्कल दिख रहा है जो ग्रेइश कलर में। अब ये जो 50% है इसको भी मुझे सेंटर में लाना है। तो अभी आपको ये देखना होगा कि आपका लाइक ये जो एच टी एम एल है ये कैसा है। तो पहला डिव है उसके अंदर जो भी आइटम्स है वो सेंटर में आ जाए, तो इनर सर्कल हमारा सेंटर में आ गया क्योंकि हमने आउटर सर्कल, सर्कल में लगाया है डिस्प्ले प्रॉपर्टी। अब मुझे इनर सर, सर्कल में लगाना है ताकि मेरा जो ये हेडिंग है वो सेंटर में आ जाए। तो यही तीनों प्रॉपर्टीज अगर मैं कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा तो ये मेरा 50% भी सेंटर में आ जाएगा। एंड now अब मुझे क्या करना है, अब मुझे करना है कि ये जो मेरा आउटर सर्कल है यहाँ पर मुझे अपना प्रोग्रेस शोकेस करना है। तो उसके लिए मुझे क्या करना है, उसके लिए यहाँ पर एक प्रॉपर्टी आती है जो बैकग्राउंड हम कलर दे रहे हैं यहाँ पर, इंस्टेड ऑफ बैकग्राउंड कलर यहाँ पर हम बैकग्राउंड देंगे और यहाँ पर आता है कॉनिक ग्रेडियंट। अब यहाँ पर कॉनिक ग्रेडियंट में हम सबसे पहले यहाँ पर एक कलर देते हैं और वो कलर हमारा डिसाइड करता है कि मतलब अगर इसको मैं ब्लू कलर दे दूं डायरेक्ट, और ये कलर जो रहेगा ये फील्ड कलर रहेगा, मतलब ये जो कलर है मेरा इस ये सेंटर से इतने डिग्री फील्ड करेगा। जैसे अभी अगर मैं यहाँ पर 45 डिग्री दूंगा D E G तो ये सेंटर से 45 डिग्री इसको फिल करेगा। अभी कॉमा देकर मुझे सेकंड प्रॉपर्टी भी ऐड करना है एंड that would be कि जो रिमेनिंग पार्ट है मेरा, वो रिमेनिंग पार्ट मुझे कितना फिल कराना है, करेक्ट। तो ये जो रिमेनिंग पार्ट है मेरा, लाइक इसको वाइट से ना, इसको थोड़ा सा ग्रेश ही रहने देते हैं, मतलब जो हम पहले यूज़ कर रहे थे, तो थोड़ा आपको डिफरेंस दिखेगा। सेंटर से 45 डिग्री हमारा ब्लू हो गया एंड जो रिमेनिंग पार्ट है, मतलब यहाँ से ज़ीरो डिग्री मुझे इसको ग्रेइश रखना है। मतलब अगर यहाँ पर अगर मैं कोई कलर चेंज भी करता हूँ, 50 डिग्री इसको करते हैं, तो ये थोड़ा ग्रेडियंट फॉर्म में चेंज होते जाएगा। अभी अगर मैं इसे 180 कर दूंगा तो ये ग्रेडियंट फॉर्म में 180 डिग्री तक इसको ग्रेइश कर, ग्रेइश रखेगा, है ना। एंड then अगर मैं 360 कर दूंगा तो ये मेरा पूरा फिल हो जाएगा यहाँ तक लगभग, है ना। तो इसको ज़ीरो डिग्री रखना है, that means कि जो यहाँ से जितना भी डिग्री रिमेनिंग है वो पूरा मेरा ग्रेइश है and 45 degree only blue है। अभी इसको ब्लू ब्लू ही रखते हैं डेफिनेटली। अभी अगर मुझे यहाँ पर इसको 50% करना है ना, 50% that means कि यहाँ का 50% ये होगा हमारा, जो कि मेरा अगर 90 डिग्री करूँगा तो ये मेरा परपेंडिकुलर बन जाएगा 90 डिग्री, और 50% के लिए मुझे इसे 180 डिग्री करना होगा। तो ये हो गया मेरा 50% Circular Progress. अभी इसे मुझे डायनामिक भी बनाना है, that means कि अभी ये जो डिग्री हम दे रहे हैं ये हमने जो लास्ट वीडियो में देखा था उसको डायनामिक कैसे बनाएंगे, तो उसके लिए मुझे यहाँ पर क्या यूज़ करना पड़ेगा, उसके लिए मुझे यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा स्टाइल को। मैं स्टाइल के थ्रू इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये लाइक मोस्ट पॉपुलर है, काफ़ी यूज़ भी की जाती है। आप अगर यूट्यूब पर कुछ प्रोजेक्ट्स देखेंगे तो वहाँ पर भी स्टाइल को काफ़ी यूज़ किया है। तो स्टाइल को मैं इसलिए यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ। और यहाँ पर हम बनाएंगे आउटर सर्कल, और ये जो आउटर सर्कल रहेगा यहाँ पर हम इसको एक डिव बनाएंगे, और जो भी मेरी प्रॉपर्टीज़ थी यहाँ पर उन सभी प्रॉपर्टीज़ को हम यहाँ पर पेस्ट कर देंगे। ओके, एंड then इसका कोई यूज़ नहीं है, इसको हम कमेंट आउट कर देते हैं अभी एज ऑफ now. Save करता हूँ मैं, यहाँ पर आते हैं, ये हमने आउटर, आउटर सर्कल बना लिया अपना, इसको भी सेव करता हूँ मैं। और अब इंस्टेड ऑफ ये जो हम डिव यूज़ कर रहे हैं इसको हम यहाँ पर कमेंट आउट करते हैं, and instead of that div we will use this outer circle as a tag, correct, जो हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था। इसको हमने एज ए टैग यूज़ किया। ये दो लाइन्स हमने ऑलरेडी कमेंट कर दिया, तो इन्हें रिमूव कर देते हैं ताकि थोड़ा कन्फ्यूजन हमारा ख़त्म हो जाए। इनडायरेक्टली ये जो आउटर सर्कल है ये भी मेरा एक डिव ही है, लेकिन स्टाइल की प्रॉपर्टीज़ की हेल्प से हम इसे एक टैग बना रहे हैं अपना मैन्युअली, लाइक कस्टम टैग बना रहे हैं। तो यहाँ पर ये हमने ऑलरेडी प्रॉपर्टी सेट कर दी है। अब इसे मुझे डायनामिक बनाना है, that means ये जो परसेंटेज के बेसिस पर चलाना है ना, तो सबसे पहले तो हम क्या करते हैं, ये जो ऐप आ रहा है मेरा, इसमें हम यहाँ पर कुछ परसेंटेज पास कर रहे हैं 75%, तो इसको हम यहाँ पर गेट कर लेते हैं। तो इसको हम यहाँ पर गेट कैसे करेंगे, कॉन्स्ट प्रोग्रेस Is equal to props dot percentage, correct. तो ये हो गया हमारा परसेंटेज जो प्रोग्रेस में आ गया। इसको अगर मैं यहाँ पर प्रिंट कराऊँ तो ये 75% हो गया। अब इसे मुझे आउटर सर्कल में पास करना है। दैट मीन्स कि यहाँ पर मुझे कैसे मिलेगा वो आउटर सर्कल में, वो आउटर सर्कल में मुझे प्रॉप्स की हेल्प से मिलता है। लेकिन हमने एक चीज़ और देखी थी, हमने animation भी परफॉर्म किया था, करेक्ट। तो यहाँ पर मैं इसके साथ ही स्टाइल के साथ ही की फ्रेम्स को भी इंपोर्ट कर लूँगा। तो यहाँ पर हम की फ्रेम्स को भी इंपोर्ट कर लेंगे और की फ्रेम्स भी क्रिएट कर लेंगे progress animate key not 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 this key frames, और इस की फ्रेम्स के अंदर आ जाएगा हमारा ज़ीरो परसेंट एंड देन आ जाएगा हमारा हंड्रेड परसेंट, करेक्ट। ज़ीरो परसेंट पर क्या होगा और हंड्रेड परसेंट पर। अब इसको हम यहाँ पर पेस्ट कर देते हैं एनिमेट को, animation के की पर, animation जो मेरा की है वहाँ पर हम इसे टेम्पलेट की हेल्प से पेस्ट करेंगे एंड देन यहीं पर हमारा आ जाएगा, यहीं पर हमारा आ जाएगा टू सेकेंड एंड फॉरवर्ड्स, जो हमने लास्ट वीडियो में देखा भी था। एंड देन प्रोग्रेस एनिमेट पर यहाँ पर मेरे पास प्रॉप्स आ जाएगा। अभी ये जो हम यहाँ पर पास कर रहे हैं इसको मुझे उठा कर ले जाना है यहाँ पर। यहाँ पर हम इसको कर देंगे ज़ीरो डिग्री। जब मेरा जो animation होता है दो सेकेंड का, उसका जो इनिशियल पार्ट होता है वहाँ पर ज़ीरो परसेंट पर ये ज़ीरो डिग्री रहे एंड जब हंड्रेड परसेंट हो जाए तब ये वन एट्टी डिग्री हो जाए, करेक्ट। अभी इसे सेव करता हूँ मैं तो ये हमारा एक परफेक्टली रन हो रहा है, लेकिन अभी सेवेंटी फाइव परसेंट रन नहीं हो रहा है, अभी ये फिफ्टी परसेंट हो रहा है क्योंकि हमने डिग्री यहाँ पर हार्ड कोड किया है। अभी मुझे यहाँ पर मिल जाएगा प्रॉप्स, तो उस प्रॉप्स को मैं पास कर दूंगा प्रोग्रेस एनिमेट में। दैट मीन्स यहाँ पर मुझे मिलेगा प्रॉप्स, तो इस प्रॉप्स पर मुझे परसेंटेज मिलेगा, करेक्ट। ये प्रॉप्स जो परसेंटेज हम प्रोग्रेस शोकेस करने के लिए यूज़ कर रहे हैं, इसको मैं यहाँ पर पास भी कर सकता हूँ इस प्रोग्रेस एनिमेट में। ओके, सो यहाँ से मुझे इस डिव के अंदर से बैकग्राउंड कलर को रिमूव करना है। तो अभी ये जो हंड्रेड परसेंट है मेरा यहाँ पर ये वाला एप्लीकेबल होगा बैकग्राउंड प्रॉपर्टी। और अब जो हम यहाँ पर प्रॉप्स डॉट परसेंटेज पास करेंगे, मतलब जो कर रहे हैं, वो मैं यहाँ पर परसेंटेज एज अ पैरामीटर ले लेता हूँ एंड देन इस परसेंटेज को हम रिप्रेजेंट कर देंगे इस वन एट्टी डिग्री की जगह। दैट मीन्स वन एट्टी को रिप्लेस कर देंगे परसेंटेज से। अब ये जो मेरा डायनामिक वैल्यू है तो इसको हमें टेम्पलेट यूज़ करके इसमें पेस्ट करना होगा। अभी हमने ये जो किया है यहाँ पर हम कुछ चीज़ मिसिंग कर रहे हैं, दैट इज़ सेवेंटी फाइव तो हो गया, डिग्री हो गया, correct. Okay, it was not working because we are not providing outer circle the value which we are getting. तो यहाँ पर हम इसको प्रॉप्स भी पास कर सकते हैं या फिर एक काम करते हैं यहाँ पर परसेंटेज पास कर देते हैं directly, which would be progress, correct. And then यहाँ पर Uh, inside the props I will get this. Let's save it, and now we are getting 75%. Okay, correctly? Yeah, so we have done this like uh, perfectly using uh, hard-coded values as well. So now what we can do to test it is in main.jsx we will replace 75 with uh, 100%, and if we save it, it is 100% complete. And if we replace 100 with uh, 60%, then 60% complete. And if we do it for 25%, it is 25% complete. Okay, now what we did is we used this conic gradient and um, just uh, using the styled component and keyframes we made it dynamic as well, जो हमने लास्ट वीडियो में भी देखा था। So this is all about a circular progress, जहाँ पर आपने कॉनिक ग्रेडियंट को यूज़ किया है एक सर्कुलर फ्रेम क्रिएट करने में, और वहाँ पर हमने दो वैल्यूज़ पास करी है, दैट इज़ कितना डिग्री हमें प्रोग्रेस हुआ है एंड कितना रिमेनिंग है, मतलब कितना हमें रिमेन रखना है जहाँ पर मेरा डिग्री फिनिश हो रहा है, जो कंप्लीटेड डिग्री वहाँ से। And that is it for the day. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्ते।